नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करने वाले हैं वीडियो री एग्जाम के फाइनल कट ऑफ के बारे में। इसका जो फाइनल कट ऑफ है दोस्तों, इसका इंतज़ार बहुत से छात्र छात्राएं बहुत ही बेसब्री के साथ कर रहे हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं इसका जो कट ऑफ है दोस्तों, कैटेगरी वाइज कितना रह सकता है। तो सभी कैटेगरी का हम आपको बताएंगे, चाहे वह यूआर कैटेगरी हो, ओबीसी हो, एससी एसटी हो, एक्स सर्विसमैन हो, महिलाओं के लिए हो, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के लिए हो। तो जो तो जो भी चीज़ें हैं दोस्तों, सारी चीज़ों को विस्तार से बताने वाले हैं। आप वीडियो में अंत तक बने रहिए। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि UP triple S C JE का रिजल्ट अभी आ, कल जो है इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किया गया है। तो वहाँ पर हमने जो कट ऑफ बताया है दोस्तों, रेट बताया है। हमने बताया था कि इसका जो कट ऑफ है जेई का साढ़े पाँच सौ से छः सौ के बीच में रह सकता है। और सही बात है दोस्तों, लगभग इतना ही कट ऑफ आपको देखने को मिला था। वहाँ पर जो कट ऑफ है दोस्तों पाँच सौ उनहत्तर या फिर उन्यासी है, ऐसा कुछ आपको कट ऑफ वहाँ पे देखने को मिला है। तो जो भी चीज़ें हैं दोस्तों, सारी चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद हम कट ऑफ को बताते हैं, ऐसा कुछ अपने मन से नहीं बताते हैं, समझ रहे हैं। तो जो भी चीज़ें होती हैं इसे पहले विस्तार पूर्वक से अध्ययन किया जाता है। तो भाई अगर हम बात करें यूआर कैटेगरी की, तो यूआर कैटेगरी में आपका जो कट ऑफ है यह लगभग एक सौ चौरानवे के आसपास बन सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसका जो कट ऑफ है एक सौ चौरानवे के आसपास बन सकता है। अगर वहीं बात करें हम ओबीसी कैटेगरी की, तो इसका जो कट ऑफ है एक सौ इक्यानवे बनेगा। ठीक है, एक सौ नब्बे से इक्यानवे तक रह सकता है। कहने का मतलब यह है कि इसका जो गैप है लगभग तीन चार नंबर का रह सकता है। अब आपके मन में यह ख्याल आ रहा होगा कि सर पिछली बार जो जनरल और ओबीसी का कट ऑफ था यूआर कैटेगरी में आपका गया था दो सौ ग्यारह। ठीक है, ये फाइनल कट ऑफ की बात कर रहे हैं दोस्तों, यह कोई डीवी कट ऑफ नहीं है। और जो ओबीसी कैटेगरी का गया था यह लगभग दो सौ पाँच गया था और इसमें लगभग छः नंबर का गैप आया हुआ था। ठीक है, तो भाई उस हिसाब से अगर देखा जाए तो हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आपके मन में यह चीज़ आ रहा है कि सर पिछली बार इतना गैप गया था और आप इस बार बता रहे हैं तीन से चार नंबर का गैप जाएगा, ऐसा क्यों? तो देखिए, अगर हम बात करें पिछली बार सीट की, तो उन्नीस सौ तिरपन में से लगभग तेरह सौ साठ से तेरह सौ पैंसठ सीट जो है आपकी बिक चुकी थी, ठीक है। उन्नीस सौ तिरपन में से तेरह सौ साठ या फिर तेरह सौ पैंसठ तक जो सीट थी आपकी बिक चुकी थी। और यही कारण था कि इसका जो गैप था जनरल और ओबीसी का छः नंबर का आया हुआ था। तो ऐसा कुछ इसमें नहीं है दोस्तों, समझ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। आपका जो गैप है तीन से चार नंबर का रहने वाला है। तो जनरल और ओबीसी का कट ऑफ हमने आपको बता दिया। तो दिया। आइए बात कर लेते हैं एससी और एसटी की। अगर बात करें भैया एससी कैटेगरी की, तो इसका जो कट ऑफ है इस कैटेगरी का, यह लगभग 170 से 71 के बीच में रह सकता है। और वहीं बात करें अगर एसटी की, तो इनका जो कट ऑफ है 155 से 156 के बीच में रह सकता है। 156 से ज़्यादा नहीं जाएगा दोस्तों, इससे कम ही आपको देखने को मिलेगा, चाहे 155 हो या फिर 155 से कम भी हो सकता है, ज़्यादा तो नहीं जाएगा। और अगर बात करें भैया एक्स सर्विसमैन की, तो इनके लिए आपको कट ऑफ बता दें, एक्स सर्विसमैन का जो कट ऑफ है, इनका जो कट ऑफ है दोस्तों एक सौ सैंतालीस से 148 के बीच में रह सकता है, ठीक है। और महिलाओं के लिए बता दें, इनका जो कट ऑफ है महिलाओं के लिए, फीमेल का जो कट ऑफ है दोस्तों, यह आपका एक सौ बयासी से एक सौ तिरासी तक जा सकता है, ठीक है। और वहीं अगर बात करें हम स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की, तो भैया इनका जो कट ऑफ है एक सौ उनहत्तर से 170 के बीच में रह सकता है। जो भी कट ऑफ दोस्तों हमने आपको बताया है, इतना ही कट ऑफ आपका रहने वाला है, इससे कम ही जाएगा, ज़्यादा तो नहीं जा सकता है। यह कट ऑफ दोस्तों सारी चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद बनाया गया है, समझ रहे हैं, ऐसा कुछ हवा में नहीं बताया जा रहा है। जो भी कट ऑफ है एनालिसिस करके विस्तार पूर्वक से बनाया गया है, उसके बाद हम आपको वीडियो के माध्यम से इस चीज़ को शेयर कर रहे हैं। और अगर बात करें इसके फाइनल कट ऑफ कब जारी किया जाएगा भैया, तो अभी तक इसका कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है। जैसे ही कोई इसका अपडेट आता है तो आपको सबसे पहले यहाँ से पता चल जाएगा। ऐसे में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, जितने भी अपडेट्स होते हैं हम आपको बताते रहते हैं। तो जो भी चीज़ें होंगी हम आपको बताएंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।